मगरा मछली नहीं मगर मच का गोश्त होता है। बाजी इस मछली में बस एक कांटा होता है। साहिब ये सोल पापलेट है। बाजी ये फौजी पापलेट है। जनाब ये सुरमई सारम है। अंकल ये ईरानी पापलेट है। भाईजान ये सफ़ेद टाइगर झींगे हैं। अंकल इस रहू में कम कांटे होते हैं। हम सैलमन मछली पका कर बेचते हैं। बाजी ये टूना के बच्चे हैं। भाईजान ये धोतर के बच्चे हैं। जनाब ये हीरा के बच्चे हैं। ये वो जुमले हैं जो नादान अवाम अक्सर मछली फरोशों से सुनती है। कोई टूना सुरमई बोलकर बेचता है तो कोई सिंघाड़ा पूरी ज़िंदगी सुरमई समझकर खाता है। जनाब पापलेट का फौज से कोई ताल्लुक नहीं और ना वो सोल सिस्टर्स की एजाजी मेंबर है और ना ईरानी पापलेट नाम की कोई मछली होती है। हम मछली फरोशों को तो नहीं बदल सकते, लेकिन शायद इस वीडियो को देखने के बाद आप मछली की पहचान सीख जाएं। तो वीडियो बगैर स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें। Karachi fishery documentary के पार्ट वन में हमने समुद्री मछलियों को तीन टीयर्स में डिवाइड किया। थर्ड टीयर में सस्ती मछलियां थीं, सेकंड टीयर में कीमत में ज़रा इजाफा हुआ और टॉप टीयर में सबसे महंगी मछलियों का जिक्र किया। Karachi fishery documentary के पार्ट वन में हमने तीस रुपये फ़ी किलो से लेकर तीन हज़ार रुपये फ़ी किलो तक की मछली का जिक्र किया। हमने आपको महंगी मछली के सस्ते ऑल्टरनेटिव्स बताए। हमने सुस्त रफ्तार और तेज़ रफ्तार मछली के गोश्त का फ़र्क आपको बताया। आपको सस्टेनेबल फिशिंग के कॉन्सेप्ट से मुतारिफ़ करवाया। मछली में मौजूद ब्लड लाइन का जिक्र भी उसी वीडियो में किया। तो अगर आपने Karachi fishery documentary का पार्ट वन नहीं देखा तो स्क्रीन के ऊपर आई के बबल पर क्लिक करें और इस वीडियो का पार्ट वन ज़रूर देखें। कबाब में हड्डी नहीं होती, लेकिन मछली में कांटे ज़रूर होते हैं और एक कांटे वाली मछली बस एक है, मगरा यानी शार्क। सिर्फ शार्क ऐसी मछली है जिसमें एक कांटा होता है। कांटा भी क्या, बस एक रीढ़ की हड्डी होती है। इसके बरक्स अगर आप आम मछली को देखेंगे तो इसमें तीन तरह के कांटे होते हैं। एक तो इसके सेंटर में कांटे होते हैं जिसको कंगी भी कहते हैं। इस कंगी में मछली के रिब्स भी अटैच्ड होते हैं। इसी तरह एक कांटों की लाइन मछली के ऊपरी हिस्से में होती है और इसी तरह एक लाइन मछली के निचले हिस्से में होती है। इन तमाम कांटों की लंबाई, चौड़ाई मछली के शेप और साइज के एतबार से अलग अलग होती है, लेकिन मिनिमम इतने कांटे हर समुद्री मछली में ज़रूर होते हैं, माह सिवाय शार्क के।
मेरी नाचीज़ राय में समुंदर की 95% मछलियों में यही कांटे होते हैं और ये बिल्कुल मैनेजेबल होते हैं और इन्हें गोश्त से अलग करना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं होता। मछली में जो कांटे तंग करते हैं या जिन्हें गोश्त से अलग करना आसान नहीं होता, वो पिन बोन्स कहलाती हैं। ये नॉर्मल कांटों की तरह सीधे भी होते हैं और वाई शेप्ड भी होते हैं। ये पिन बोन्स मीठे पानी की मछली में मौजूद होती हैं, फिर वो रहू हो, महाशेर हो, गुलफाम हो। एटलीस्ट मैंने आज तक कोई ऐसे मीठे पानी की मछली नहीं देखी जिनमें ये पिन बोन्स ना हो। यानी मीठे पानी की मछली में समुद्री मछली की तरह कांटों की तीन रोज तो होती ही हैं, लेकिन उसके अलावा पिन बोन्स भी होती हैं। तो अगर आसानी के लिए समझें तो जनरल रूल ये है कि समुद्री मछली में कम कांटे होते हैं और मीठे पानी की मछली में ज़्यादा कांटे होते हैं। कुछ एक्सेप्शंस हर चीज़ में होते हैं, जैसे पल्ला या हिलसा असल में एक समुद्री मछली है जो मीठे पानी में ब्रीड करने जाती है, लेकिन टेक्निकली ये एक समुद्री मछली है। लेकिन जितने कांटे पल्ला या हिलसा में होते हैं उतने शायद किसी मीठे पानी की मछली में नहीं होते। I hope के एक कांटे वाली मछली का मिथ अब आपको समझ आ गया होगा। एक वक्त था जब दरियाए सिंध से दो किलो, तीन किलो और चार किलो का पल्ला या हिलसा मछली पकड़ी जाती थी, लेकिन अनएथिकल फिशिंग की वजह से पल्ला का अब शायद एक किलो का दाना शादिर और नादिर ही देखने को मिलता है। पल्ला टेक्निकली एक समुद्री मछली है जो समुद्र से मैनग्रोव्स के रास्ते दरिया में आती है। ये पल्ला का ब्रीडिंग रिचुअल है, यानी पल्ला दरिया में अंडे देने आती है। इस खारे पानी से मीठे पानी में आने की वजह से पल्ला के गोश्त का जायका बदल जाता है। मैंने दरिया का पल्ला भी बहुत खाया है और समुद्री पल्ला भी बहुत खाया है और दोनों के टेस्ट में दस परसेंट का फ़र्क होता है। कुछ लोगों के लिए ये फ़र्क शायद बहुत बड़ा हो, लेकिन मैं मीठे पानी के पल्ला खाने के हक में नहीं। मीठे पानी का पल्ला खाने की वजह से आप उसका ब्रीडिंग रिचुअल डिस्टर्ब करते हैं और इसीलिए पल्ला की नस्ल नापैद होती जा रही है। ये मसला ना सिर्फ Pakistan ही में बल्कि बांग्लादेश में भी हिलसा के साथ यही मसला है। पल्ला या जिसे हिलसा भी कहते हैं, अगर खानी है तो समुद्री पल्ला का इंतखाब करें। ये कीमतन भी बहुत कम नरखों पर दस्तयाब है। जब पल्ला खारे पानी से मीठे पानी की तरफ जाती है तो इसकी आंखें लाल हो जाती हैं। तो अगर आप सस्टेनेबल फिशिंग के हामी हैं तो लाल आंखों वाली पल्ला खरीदें। पल्ला का चमकदार सिल्वर रंग होता है। इसके चेहरे, कमर और दुम पर मामूली सा पिंक या येलो ह्यू होता है। ये ह्यू कुछ मछलियों में काफ़ी नुमाया होता है तो कुछ में बिल्कुल भी नज़र नहीं आता। इसलिए इसको इसके रंग के बजाय इसके शेप से पहचानें। इसके पेट का हिस्सा मामूली सा नीचे की तरफ लटका हुआ होता है और इसका पेट बिल्कुल चपटा होता है और ये इसे पहचानने का आसान तरीका है। पल्ला is a type of herring fish और तमाम हेरिंग फिश के पेट चपटे होते हैं।
पल्ला में कांटे बेइंतहा होते हैं, लेकिन जो ये मछली एक बार चखता है तो इसका दीवाना हो जाता है। कुछ तो ख़ास होगा इसके जायके में जो इतने कांटे होने के बावजूद भी ये बांग्लादेश की नेशनल फ़िश है। अक्सर लोगों का ख्याल है कि यूं समुंदर से दरिया की तरफ आने वाली सिर्फ एक मछली है और वो है पल्ला या हिलसा। आपको शायद जानकर हैरानी होगी कि समुंदर से दरिया की तरफ आने वाली मछलियों को एनाड्रोमस कहते हैं, जिनमें कम से कम चार इकसाम की सैल्मन, दो इकसाम की ट्राउट, कई इकसाम की स्टर्जन फिशेस जिनके अंडों से कैवियार बनता है। बलूगा कैवियार आलमी मंडी में 16 लाख रुपए फी किलो तक फरोख्त होता है। इसी तरह मीठे पानी से समुंदर की तरफ जाने वाली मछलियों को कैटाड्रोमस कहते हैं। इनमें ईल की कई इकसाम होती हैं। इनमें डांगरी यानी कि बैरामुंडी होती है। इनमें शार्क्स भी होती हैं। दुनिया की सबसे ख़तरनाक शार्क बुल शार्क होती है और इसने दरियाओं में इंसानों पर कई बार हमले किए हैं। मुझसे अक्सर लोग पूछते हैं कि karachi fishery पर सैल्मन मिलती है या सैल्मन को उर्दू में क्या कहते हैं, तो जनाब हमारे पानियों में सैल्मन नहीं होती, इसलिए इसका कोई मुकामी नाम नहीं है। जो सैल्मन आप गोरे शेफ़ को यूज़ करते देखते हैं ये मोस्टली फार्म्ड सैल्मन होती है और ये कभी-कभी Pakistan में इंपोर्ट होती है। लास्ट मैंने ढाई हज़ार रुपये फ़ी किलो बिकती देखी है। एक मछली है रामस, जिसे इंडियन सैल्मन कहते हैं। ये एक इंतहाई मज़ेदार मछली है, लेकिन इसका गोश्त सफ़ेद होता है और इसमें मामूली सी ब्लड लाइन होती है। पाकिस्तानी टूरिस्ट जब हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ का रुख करते हैं तो वहाँ तरह तरह के खाने भी एक्सप्लोर करते हैं और Pakistan के नॉर्दर्न एरिया की सबसे मकबूल डिशेस में से एक ट्राउट fish है। ये काफ़ी महंगी मीठे पानी की मछली है। आज Pakistan में दो तरह की ट्राउट मिलती हैं, रेनबो ट्राउट और ब्राउन ट्राउट। ब्राउन ट्राउट को लोग देसी ब्रीड समझते हैं, जबकि रेनबो ट्राउट कुछ साल पहले ही फार्म होना शुरू हुई है। ट्राउट चाहे रेनबो हो या ब्राउन, दोनों आपको फार्मी ही मिलेंगी। और शायद आपको जानकर हैरानी होगी कि ब्राउन ट्राउट भी असल में हमारी मुकामी ब्रीड नहीं है। ये अंग्रेज़ों ने हमारे दरियाओं में पार्टीशन से पहले इंट्रोड्यूस की थी। अंग्रेज़ ट्राउट ना सिर्फ खाने के शौकीन होते हैं, बल्कि ट्राउट का शिकार के ज़्यादा बड़े शौकीन होते हैं। ट्राउट फ्लाई फिशिंग की टेक्निक से पकड़ी जाती है, जो मछली के शिकार की शायद सबसे मुश्किल टेक्निक है। इसलिए ना तो ब्राउन ट्राउट और ना रेनबो ट्राउट मुकामी मछली है, इसलिए जो ब्रीड सस्ती मिले वो नोश फरमाएं। आमतौर से रेनबो ट्राउट सस्ती मिल जाती है।
अगर आप मुझसे पूछें तो मैं नॉर्दर्न एरियाज जाकर कभी शायद ट्राउट ना खाऊं, बल्कि अगर मौका मिले तो माशेर मछली खाऊं। माशेर मीठे पानी की पाकिस्तानी मछली है जो अब नापैद होती जा रही है। माशेर ट्राउट ही की तरह बिल्कुल साफ और ठंडे मीठे पानी में पाई जाती है। तो अगर आपने true local northern cuisine experience करना है तो ट्राउट की जगह माशेर मछली ढूंढें। माशेर हमारी नेशनल फिश है और अगर इसको प्रोटेक्ट नहीं किया गया तो ये एक्सटिंक्ट हो जाएगी। अलमिया ये है कि जिन मुकामी मछलियों की फार्मिंग होनी चाहिए वो नहीं होती, और नॉर्दर्न एरियाज़ में अगर आपको किसी मछली के फार्म मिलेंगे तो वो मोस्टली ट्राउट के फार्म होंगे। यूट्यूब पर जब भी कोई karachi fishery पर वीडियो बनाता है तो सुआ मछली का जिक्र ज़रूर होता है। इंडिया में ये गालिबन घोल मछली के नाम से जानी जाती है। ये एक मछली हज़ारों और लाखों रुपए में भी फ़रोख्त होती है। ना इस मछली का गोश्त का जायका बहुत उम्दा होता है और ना साठ सत्तर हज़ार की कोई बहुत बड़ी मछली होती है। इस मछली की कीमत इसके पेट की वजह से होती है। सर्जन्स जो जिस्म में घुल जाने वाले सबसे नफीस टाँके इस्तेमाल करते हैं वो इस मछली के पेट से तैयार किए जाते हैं। डिसॉल्वेबल सुचर सिंथेटिक मटेरियल से भी बनते हैं, लेकिन जितने बारीक, नरम और कम साइड इफ़ेक्ट्स वाले टांके मछली के पेट से तैयार होते हैं वो अब तक किसी और चीज़ से नहीं हुए। इसलिए सुआ मछली की इतनी कीमत है। ना इसकी खाल बेशकीमती होती है और ना इसके फिन्स की कोई ख़ास कीमत है। सुआ एक तरह की क्रोकर फिश है, यानी कि ये मुश्का के ख़ानदान से है। मुश्का भी गलत बयानी का शिकार है। कोई गींगड़ा को मुश्का बोलकर भेज देता है तो कोई मुश्का की बोनलेस फिंगर फिश के नाम पर दुनिया की मछली बेच देते हैं। मुश्का सिल्वर रंग की मछली होती है जिसकी दुम और फिन्स येलो होती हैं और ग्रे रंग की भी होती हैं। इसकी सबसे बड़ी पहचान इसका मुंह है। इसका लोअर जॉ यानी कि इसका निचला जबड़ा बड़ा होता है और ज़रा बाहर की तरफ निकला हुआ होता है। It has a protruding lower jaw और इसके मुंह में दांत साफ नजर आते हैं। मार्केट में गोली मुश्का, ईरानी मुश्का और बहुत से नाम से ये मछली बिकती है। किसी की दुम का कोई रंग होता है तो किसी की दुम का कोई और। इसकी कीमत इसके साइज़ के हिसाब से बढ़ती चली जाती है और बड़े साइज़ की मुश्का बहुत महंगी मछली है। एक किलो के अंदर अंदर के साइज़ की मुश्का लोकल मार्केट में ज़्यादा ट्रेड होती है और इससे बड़ी साइज़ की मुश्का ज़्यादातर एक्सपोर्ट होती है। मुश्का बहुत क्लोज रिलेटिव है वाइट सी बैस के, जो पूरी दुनिया में बहुत महंगी मछली शुमार की जाती है।
karachi fishery पर कुछ ऐसी मछलियां भी दस्तयाब होती हैं जो दिखने में अच्छी नहीं होती और इसकी वजह से इनकी कीमत बहुत ज़्यादा नहीं होती, लेकिन जायके के एतबार से इनमें कुछ मछलियां काबिल ज़िक्र हैं। वैसे तो ऐसे बहुत से हिडन जेम्स हैं, लेकिन आज मैं ऐसी चार मछलियों का जिक्र करूंगा। पहली है कुक्कड़ मछली, जिसे फ्लैट हेड फिश भी कहते हैं। जैसे कि इसके नाम से ही जाहिर है कि ये एक चपटी मछली है। मुकामी ज़बान में इसको कुक्कड़ इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके गोश्त का टेक्सचर बिल्कुल कुक्कड़ यानी कि मुर्गी के गोश्त जैसा होता है। मतलब जैसा टेक्सचर चिकन के लेग और थाई मीट का होता है, बिल्कुल वैसा टेक्सचर। तो इस मछली की शक्ल पर मत जाएं, ये बहुत ज़बरदस्त टेबल फिश है और इसकी अपनी एक कल्ट फॉलोइंग है। कुक्कड़ आम दिनों में fishery पर दो सौ रुपये फ़ी किलो के अंदर अंदर दस्तयाब होती है। इनफैक्ट इससे भी कम पर कुक्कड़ मिल जाती है। अलबत्ता सर्दियों में ये मछली किसी भी और मछली की तरह दुगनी तिगनी कीमत पर बिकती है। दूसरी अंडररेटेड मछली है चप्पल मछली। इसे अंग्रेजी में लेदर जैकेट फिश भी कहते हैं। इसका बहुत बड़ा सर होता है और इसकी खाल बहुत मोटी होती है और काबिल इस्तेमाल नहीं होती। जब इसका सर और खाल उतार दी जाती है तो इस मछली का बकाया जिस्म कुछ कुछ पापलेट से मुतशाबियत इख्तियार करना शुरू कर देता है। इसलिए ये Karachi में मौजूद ज़्यादातर seafood रेस्टोरेंट्स पर ईरानी पापलेट के नाम से फ़रोख्त की जाती है। चप्पल मछली किसी भी तरह से पापलेट नहीं, बल्कि ये एक तरह की ट्रिगर फिश है। ये मछली जायके में बहुत अच्छी होती है, लेकिन इसे पापलेट कहना नाइंसाफ़ी है। चप्पल मछली आम दिनों में तीन सौ से चार सौ रुपये फ़ी किलो में दस्तयाब होती है और सर्दियों में इसकी कीमत बढ़ जाती है। तीसरी अंडररेटेड मछली है सोल फिश। इंग्लिश में भी इसे सोल ही कहते हैं और मुकामी ज़बान में भी ये सोल ही कहलाती है। अपने चपटे जिस्म की वजह से ये भी seafood रेस्टोरेंट्स में सोल पापलेट के नाम से बेची जाती है, लेकिन ये पापलेट से बहुत सस्ती मछली है। इसकी सबसे बड़ी पहचान इसकी आंखें होती हैं जो दोनों सर के एक ही तरफ होती हैं। एक तरफ से इसकी खाल का रंग गहरा होता है जबकि दूसरी तरफ से इसकी खाल सफ़ेद होती है। इसका बहुत क्लीन फ्लेवर होता है और आम तौर से इसके फिले किए जाते हैं। सोल की कीमत बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट होती है। कभी सोल सौ रुपये फ़ी किलो मिल जाती है तो कभी इसकी कीमत पाँच सौ रुपये फ़ी किलो भी हो जाती है। ये मोस्टली एक्सपोर्ट ऑर्डर्स की वजह से होता है।
चौथी अंडररेटेड मछली है हैलिबट फिश, जिसको मुकामी ज़बान में हज्जम कहते हैं। ये दिखने में बहुत हद तक सोल ही की तरह होती है, लेकिन आम तौर से ये काफ़ी बड़े साइज में दस्तयाब होती हैं। इसका गोश्त सोल ही की तरह बिल्कुल सफ़ेद होता है। इनफैक्ट हज्जम जितना सफ़ेद गोश्त मैंने और किसी मछली में नहीं देखा। इसके गोश्त का रेशा बहुत बड़ा होता है। It has a very flaky white flesh. अलमिया ये है कि इसको काला पापलेट बोलकर बेच दिया जाता है और असली हज्जम की जगह सोल फिश और फ्लाउंडर फिश भी हज्जम बोलकर बेची जाती है। हज्जम, सोल और फ्लाउंडर तीनों मछलियों की आंखें एक तरफ होती हैं और तीनों की खाल एक तरफ से गहरे रंग की होती है और एक तरफ से सफ़ेद होती है। इन तीनों मछलियों को इनके बॉडी के शेप से पहचानना चाहिए। हज्जम की बॉडी डायमंड शेप की होती है, यानी कि रोम्बस शेप की होती है। फ्लाउंडर की बॉडी ओवल शेप होती है, जबकि सोल की बॉडी भी ओवल शेप ही होती है, लेकिन इसकी चौड़ाई फ्लाउंडर से कम होती है। karachi fishery पर आपको फ्लाउंडर देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन सोल काफ़ी आम मछली है और बहुत शादिर और नादिर हज्जम लोकली ट्रेड होती है। हज्जम सोल से बहुत सुपीरियर मछली है, इसलिए हज्जम और सोल में फ़र्क करना सीखें और जब दस्तयाब हो तो हज्जम ज़रूर ख़रीदें। इसकी शक्ल पर ना जाएं, ये बहुत ज़बरदस्त मछली है। हज्जम यानी हैलिबट पूरी दुनिया में टॉप टियर फिश तसव्वुर की जाती है, इसलिए ये लोकली भी ज़रा महंगी ही मिलती है। रफली जितनी कीमत पर डांगरी या धोतर ट्रेड होती है, हज्जम भी उतनी ही कीमत पर बिकती है। मैं खुद आपको हज्जम ख़रीदने का मशवरा तो दे रहा हूँ, लेकिन ख़ुद कभी 400-500 रुपये फ़ी किलो से ऊपर हज्जम नहीं ख़रीदता। इसकी सिंपल सी वजह यह है कि 500 रुपये फ़ी किलो वाली महंगी मछली ख़रीदनी हो तो आंखें बंद कर कर काली पापलेट ख़रीद लेना चाहिए। हज्जम बहुत ज़बरदस्त मछली है, लेकिन काली पापलेट का टेस्ट मुझे पर्सनली ज़्यादा पसंद है। अगर देसी स्टाइल से फ़िश पकानी हो तो काली पापलेट बेहतर है, और अगर इंग्लिश फिश एंड चिप्स बनाना हो तो हज्जम का इस्तेमाल ज़्यादा मौजू है। karachi fishery पर छोटे साइज़ की मछली में सबसे ज़्यादा प्रीमियम लेडी फिश है। ये आम दिनों में 300 से 400 रुपये फ़ी किलो में फ़रोख्त होती है और सर्दियों में हज़ार रुपये फ़ी किलो तक बिकती है। लेडी फिश के नाम से बहुत सी दूसरी छोटी मछलियाँ लेडी फिश बोलकर बेच दी जाती हैं। इसको भी पहचानना सीखें। इसकी सबसे आसान पहचान इसकी नोकदार चोंच नुमा मुंह होता है। लेडी फिश खरीदने की अगर आप इस्तिताअत नहीं रखते तो बोई मछली या जिसे चुड्डी भी कहते हैं, इसे इग्नोर ना करें। बोई का बहुत क्लीन टेस्ट होता है और ये लेडी फिश से बहुत कम नरखों पर दस्तयाब होती है। 200 ग्राम की बोई 200 रुपये फ़ी किलो में मिल जाती है। इस मौसम में बड़े साइज़ की बोई मछली 180 रुपये फ़ी किलो में fishery में दस्तयाब है।
इस वीडियो के पार्ट वन में हमने बहुत सी सस्ती मछलियों के बारे में आपको बताया, जिसमें तीस रुपये फ़ी किलो पर मिलने वाली छोटी मछली और सत्तर रुपये फ़ी किलो पर मिलने वाली बड़ी मछली के बारे में बताया। कुछ लोगों ने दुआएं दी तो कुछ ने कहा कि हम झूठ बोल रहे हैं और इस महंगाई के दौर में इतनी सस्ती मछली नहीं मिल सकती। तो अगर आप सर्दियों में इन कीमतों पर मछली खरीदने fishery जाएंगे तो इन नरखों पर ऑब्वियसली मछली नहीं मिलेगी। इस रेट में हमने अक्टूबर के पहले हफ्ते में मछली खरीदी थी जब गर्मियां थीं, लेकिन अब क्योंकि मौसम ठंडा हो रहा है तो मछली महंगी होना शुरू हो गई है। लेकिन आज भी आपको समुद्री मछली फार्मी मुर्गी से सस्ती मिलेगी। देखें, karachi fishery एक प्रॉपर होल सेल मार्केट है और होल सेल और रिटेल प्राइसेस में बहुत फ़र्क होता है। Karachi मोटरवे पर सब्जी मंडी में सब्जी और फ्रूट के रेट रिटेल से बहुत कम होते हैं। अगर मैं कहूं कि आपको सब्जी मंडी में अनार तीस रुपये फी किलो मिल जाएगा तो अक्सर यकीन नहीं करते। सब्जी मंडी में बेस्ट क्वालिटी और साइज़ का अनार डेढ़ सौ रुपये फी किलो में मिलता है, जिसके एक किलो में तीन अनार से ज़्यादा नहीं चढ़ते। और छोटे साइज़ का खट्टा अनार तीस रुपये फी किलो में मिलता है। ये टेनिस बॉल साइज़ के अनार होते हैं और बहुत खट्टे होते हैं, और यही अनार रिटेल मार्केट में साठ रुपये फी किलो मैंने खुद खरीदे हैं। यकीन ना करने वाले इस बात पर यकीन नहीं करेंगे, लेकिन कम कीमत बताकर मेरा कोई फ़ायदा नहीं। ना मैं मछली बेचता हूँ, ना फ्रूट बेचता हूँ, और ना इन कम कीमतों से आप लोगों को क्लिक बेट करता हूँ। Fishery में आपको पॉपुलर फिशेस मुर्गी से सस्ती नहीं मिलेंगी। आपको सुरमई, हीरा, गिस्सर, मुल्ला, डांगरी, धोतर मुर्गी से कभी सस्ती नहीं मिलेगी। लेकिन आपको काला कुंद यानी कि ब्लैक टेल्ड बैराक्यूडा मुर्गी से सस्ता मिल जाएगा। आपको सारम यानी कि क्वीन फिश सस्ती मिलेगी। आपको अम्ब्रोज यानी कि माही माही सस्ती मिलेगी। आपको चिंड मछली को इग्नोर नहीं करना चाहिए। इसको इंग्लिश में हेयर टेल फिश या रिबन फिश भी कहते हैं। इसमें वेस्टेज बहुत कम निकलती है और ये अपनी कीमत के एतबार से अच्छी मछली है। इसका गोश्त सफ़ेद होता है। काला कुंद सस्ता मिले तो कोशिश करें कि बिल्कुल ताज़ा और छोटे साइज़ का काला कुंद खरीदें। छोटे कुंद के गोश्त में ब्लड लाइन कम होती है और इसका गोश्त बड़े कुंद से निस्बतन सफ़ेद होता है। कुंद और सारम दो ऐसी मछलियां हैं जो हर सीज़न में karachi fishery में दस्तयाब होती हैं, जबकि बाकी तमाम फिशेस के सीजन्स होते हैं। मुझे खुद ख़रीदना हो तो मैं कुंद की जगह चिंड को तरजीह दूंगा।
Pakistan के पानियों में टूना भी होती है, लेकिन लोकली इसकी डिमांड ज़्यादा नहीं, और टूना के नाम पर अक्सर fishery पर लोग बोनीटो fish टूना बोलकर बेचते हैं। बोनीटो का जायका अच्छा नहीं होता और इसका गोश्त डार्क ब्लैकिश रेड कलर का होता है, जबकि टूना का गोश्त dark pink to light red colour का होता है। टूना अमूमन बड़े साइज़ की होती है, जबकि बोनीटो दो से तीन किलो के साइज़ में दस्तयाब होती है। दोनों मछलियों का शेप, सर, दुम बिल्कुल सेम होती हैं। दोनों में फ़र्क होता है कि टूना प्योर सिल्वर रंग की होती है, जबकि बनीटो की पीठ पर काले या ग्रे धब्बे या धारियां होती हैं। अक्सर लोग टूना की जगह बोनीटो खरीद लेते हैं और फिर कहते हैं कि टूना खाने लायक मछली नहीं। तो जनाब पहले असली टूना खरीदना सीखें। क्या समुद्री मछली आपकी सेहत के लिए अच्छी है या आप मछली खाने से अपनी सेहत ख़राब कर सकते हैं? इसका शॉर्ट आंसर है कि समुद्री मछली आपके लिए इंतहाई मुफीद है। अब कुछ बाशऊर लोग कहेंगे कि समुद्री मछली में मर्क्यूरी होता है और मर्क्यूरी इंसानी सेहत के लिए बहुत ख़राब है। ये सौ फीसद सही है। मर्क्यूरी एक हैवी मेटल है, एक टॉक्सिन है और मर्क्यूरी हमारे नर्वस सिस्टम को ख़राब करता है। फिर क्या वजह है कि मैं समुद्री मछली को मुफीद तसव्वुर करता हूँ? पहली चीज़ ये है कि हर समुद्री मछली में मर्क्यूरी नहीं होता। सिर्फ बड़े साइज़ की top of the food chain fishes में मर्क्यूरी लेवल ज़्यादा हाई होता है। इसमें शार्क, सुरमई, मर्लिन, सोर्ड fish जिसे घोड़ा मछली भी कहते हैं, इन उम्र दराज मछलियों में मर्क्यूरी ज़्यादा होता है। इस फहरिस्त में बड़ा कुंद, बिग आई टूना और बहुत सी मछलियां शामिल हैं। समुद्री मछली में मर्क्यूरी भी होता है, लेकिन एक एलिमेंट है सेलेनियम। जैसे समुद्री मछली में मर्क्यूरी होता है, उसी तरह समुद्री मछली में सेलेनियम होता है और सेलेनियम मर्क्यूरी से होने वाले साइड इफेक्ट से लड़ने में मदद देता है। मर्क्यूरी की बात तो सब करते हैं, सेलेनियम की बात कोई नहीं करता। मर्क्यूरी सिर्फ बड़े साइज की मछली में होती है। जितनी भी लार्ज प्रेडेटरी फिशेज हैं, इनमें मर्क्यूरी लेवल ज़्यादा होता है। तो क्या ये ज़रूरी है कि हम 40 किलो की सुरमई ख़रीदें या 100 किलो की सोर्ड fish ख़रीदें या बड़े साइज़ की मगरा यानी कि शार्क ख़रीदें? आप अगर 10 किलो के अंदर अंदर के साइज़ की मछली ख़रीदते हैं तो मर्क्यूरी लेवल इन मछलियों में कम होता है। मैं खुद कोशिश करता हूँ कि 5 किलो से बड़ी मछली ना ख़रीदूं, तो मर्क्यूरी को लेकर ज़्यादा कंफ्यूज ना हो।
मछली में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो दिल के लिए बहुत मुफीद है। मछली में गुड फैट होता है, इसमें ईपीए होता है, इसमें डीएचए होता है, इसमें विटामिन डी और विटामिन बी टू होता है। Fish is rich in calcium, phosphorus and it's a great source of minerals such as iron, zinc, iodine, magnesium and potassium. समुद्री मछली में फ़वाइद ज़्यादा हैं, नुकसानात कम। इसके बरक्स फार्मी मुर्गी में दुनिया जहान की एंटीबायोटिक्स होती हैं। फार्मी मुर्गी को ग्रोथ हार्मोन्स दिए जाते हैं। फार्मी मुर्गी में आर्सेनिक होता है। मुर्गी में नुकसानात ज़्यादा हैं और फ़ायदे कम। जब मुसलमानों पर शराब हराम हुई थी तो इसी रूल के तहत हुई थी कि इसमें तुम्हारे लिए नुकसान ज़्यादा है और फ़ायदे कम। पंजाब और नॉर्दर्न एरियाज़ के लोग गिला करते हैं कि उनके इलाके में समुद्री मछली नहीं मिलती और अगर मिलती है तो बहुत महंगी मिलती है। तो जनाब, अगर आप समुद्री मछली सर्दियों में ख़रीदेंगे तो karachi fishery पर भी मछली बहुत महंगी होती है। मैं पूरे साल मछली खाता हूँ और जब बाकी अवाम मछली पर टूटती है और मछली महंगी हो जाती है तो मछली का इस्तेमाल कम कर देता हूँ। लोग कहते हैं कि मछली गर्मियों में नहीं खानी चाहिए, इसकी तासीर गर्म होती है। ये तासीर हिकमत से डिराइव्ड है। ये तासीर का कॉन्सेप्ट आयुर्वेद और चाइनीज़ मेडिसिन में भी होता है, लेकिन हार्ड साइंसेज में किसी भी एतबार से चीज़ों की तासीर साबित नहीं होती। इसमें सदाकत होती तो पूरा जापान और बांग्लादेश बीमारियों से लिपटा हुआ होता। पार्ट वन में हमने ये गिला किया था कि Karachi एक Mega Coastal City है, लेकिन दुनिया के दूसरे साहिली आबादियों की तरह यहाँ मछली खाने का रुझान बहुत कम है और हम Karachi वाले seafood के मामले में बदज़ौक लोग हैं। हमारी ये बात कुछ लोगों को बहुत बुरी लगी, तो माजरत के साथ जिन लोगों को स्वॉर्डफिश सुनाफ बोलकर बेची जाती है और वो ख़रीदते हैं तो मैं उन्हें क्या बोलूं? जिन्हें सारम सुरमई बोलकर बेची जाती है और वो ख़रीदते हैं तो मैं उन्हें क्या बोलूं? Karachi में सबसे मशहूर सुपर स्टोर में टूना बोलकर बोनीटो बिकता है और Karachi वाले ख़रीदते हैं, तो मैं उन्हें क्या बोलूं? Karachi वाले जिन्हें हीरा सुरमई पापलेट के आगे मछलियों की पहचान छोड़े नाम तक नहीं पता होते, मैं उन्हें क्या बोलूं? Karachi वाले बेवकूफ़ नहीं हैं, हम नादान नहीं हैं। हम मछली फरोशों के हाथ धोखा सिर्फ इसलिए खाते हैं क्योंकि हम बहुत कम मछली खाते हैं, क्योंकि हमें मछली में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, और जब किसी चीज़ में इंटरेस्ट ना हो तो उसका ज़ौक़ नहीं होता। यानी मछली के मामले में हम बदज़ौक़ लोग हैं। और ऐसा क्यों है ये मुझसे हज़ार गुना बेहतर मोहम्मद एजादी साहब ने समझा दिया है।
अक्सर लोग कमेंट करते हैं कि हम आपको ताज़ी मछली खरीदना सिखाएं। हर किसी की अपनी टेक्निक होती है। मैं मछली की सबसे पहले आंख देखता हूँ। ताज़ी मछली की आंख बिल्कुल साफ शफाफ होनी चाहिए। ताज़ी मछली की आंख कंचे की तरह चमकती है। अगर आंख दूधिया है तो मछली ताज़ी नहीं है। इस रूल में सिर्फ एक एक्सेप्शन है, रामस यानी कि इंडियन सैल्मन की आंख पर कुदरती रेडिश झिल्ली होती है। अगर आंखों का टेस्ट मछली पास कर ले तो मैं दूसरी चीज देखता नहीं हूं बल्कि सूंघता हूं। लोग मछली के गलफड़े का रंग देखते हैं, लेकिन देखने से पहले मैं गलफड़ा खोलकर सूंघता हूं। ताज़ी मछली के गलफड़े में कोई महक नहीं होती, लेकिन जैसे जैसे मछली पुरानी होती जाती है इसकी महक नागवार होनी शुरू हो जाती है और ये आपको सिर्फ तब महसूस होगी जब आप अपनी नाक गलफड़े के करीब रखकर सूंघेंगे। मछली फरोशों को पता होता है कि आप सबसे पहले गलफड़ों का रंग देखेंगे, इसलिए अगर मछली के गलफड़ों का रंग गहरा होना शुरू हो जाता है तो ये दूसरी मछलियों का खून पुरानी मछली के गलफड़ों पर डालकर गलफड़ा लाल कर देते हैं। इसलिए गलफड़े के रंग पर इन्हिसार ना करें, इट कैन बी फेक्ड। फिर लोग कहते हैं कि ताज़ी मछली सख्त होती है। ये वैसे तो सही है, लेकिन इसमें भी कुछ एक्सेप्शंस हैं। जैसे शार्क जितनी भी ताज़ी हो वो नरम होती है, इसी तरह गिस्सर भी कुदरती तौर पर नरम होती है। इसीलिए आप जिस तरह भी मछली की ताज़गी चेक करते हैं उसमें दो टेस्ट का इजाफा करें, एक मछली की आंख और दूसरा इसके गलफड़ों की महक। ये वो दो टेस्ट हैं जो मछली फरोश फेक नहीं कर सकता। गलफड़ों का रंग और मछली की सख्ती फेक की जा सकती है। karachi fishery में दो मार्केट्स लगती हैं, एक सुबह में और एक दोपहर में। सुबह karachi fishery Karachi की सबसे सस्ती fish market होती है और दोपहर में वही जगह Karachi की सबसे महंगी fish market बन जाती है। सुबह भी ताज़ी मछली बिकती है और सुबह मार्केट में बासी मछली भी बिकती है। इसी तरह दोपहर वाली मार्केट में भी ताज़ी मछली भी बिकती है और बासी मछली भी बिकती है। किसी भी मछली में फिशिंग हुक फंसाकर उसे डोर की मछली बनाकर बेचना कितना आसान है, ये मुझे आपको बताना ज़रूरी नहीं। तो अगर डोर से पकड़ी मछली खाना चाहते हैं जनाब तो फिशिंग पर जाएं। अगर असली दरिया की मछली खानी है तो दरिया में शिकार पर जाएं। आप जितनी डोर की मछली और दरिया की मछली बाजार से ख़रीद कर लाते हैं वो सब फ्रॉड होता है।
मछली में जो फिशी स्मेल होती है वो उसके खून में होती है। तो जब आप फिशिंग पर जाते हैं और तीन सौ रुपये किलो मिलने वाली दंदिया का शिकार करते हैं तो बिल्कुल ताज़ी मछली काटते हैं तो उसका ज़्यादातर खून बह जाता है और खून से पाक ताज़ी मछली जो बाज़ार में तीन सौ रुपये फ़ी किलो मिलती है, इस ताज़ी दंदिया का जायके में एक मिठास होती है जो आपको बाज़ार में मिलने वाली ताज़ी से ताज़ी मछली में भी नहीं मिलेगी। मैंने अपनी ज़िंदगी में सबसे अच्छी मछली खुद शिकार की हुई दंदिया खाई है जो उसी कश्ती पर पकाई गई थी। ये आप खुद सिर्फ तब एक्सपीरियंस कर सकते हैं जब आप खुद फिशिंग पर जाएंगे। ये जायके बाजारू नहीं। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। हम कोई अक्ले कुल नहीं तो ज़रूर इस वीडियो में कुछ ना कुछ गलतियां की होंगी। कमेंट करके हमारी रहनुमाई फरमाएं। वक्त देने का शुक्रिया। अल्लाह निगहबान।